जिस लोकेशन पर ये टाउनशिप आ रही है, ये भी आने वाला दूसरा गोल्फ कोर्स रोड होगा। एम्बियंस मॉल से बड़ा मॉल यहाँ पर सिग्नेचर ग्लोबल इस टाउनशिप में लेकर आ रहा है। इस डेवलपर में वो पोटेंशियल है कि ये gurgaon का दूसरा डी एल एफ बन सकता है। अमेरिकन एक्सप्रेस ने अपना बिजनेस सेंटर चालू कर दिया है। वहीं पर Sector पचहत्तर में एयर इंडिया भी अपना ट्रेनिंग सेंटर लेके आ रहा है। साढ़े बाईस एकड़ में लगभग नब्बे परसेंट एरिया आपको ओपन और ग्रीन एरिया मिलेगा। इस टाउनशिप में आपको गोल्फ कोर्स भी मिलेगी। सवा करोड़ रुपए की इन्वेस्टमेंट पर आपको within three to six months लगभग मिनिमम पचास लाख रुपए का रिटर्न मिलेगी। हेलो फ्रेंड्स, होप आप सभी ठीक होंगे। आज हम बात करेंगे एक नई टाउनशिप की जिसका फर्स्ट फेज ऑलरेडी लॉन्च हो चुका है। अपने आप में ये टाउनशिप कई महीनों में बहुत ही खास है। खास होने का सबसे पहला रीजन, ये टाउनशिप लेकर आ रहा है सिग्नेचर ग्लोबल, जिसके बारे में ऑलरेडी मार्केट में लोग दबी जुबान में कहने लगे हैं कि ये शहर का दूसरा डी एल एफ बन सकता है और इसी डेवलपर में वो पोटेंशियल है। दूसरी खास वजह, जिस लोकेशन पर ये टाउनशिप आ रही है वो है spr road, जिसके बारे में भी मार्केट में ये चर्चा है कि ये भी आने वाला दूसरा गोल्फ कोर्स रोड होगा। और spr road की अगर हम बात करें तो डी एल एफ के बाद सबसे बड़ा लैंड बैंक इस रोड पर Sector इकहत्तर में सिग्नेचर ग्लोबल के पास है। डी एल एफ ऑलरेडी अपनी टाउनशिप, जिसको डी एल एफ फेज सिक्स हम बोल रहे हैं, Sector छिहत्तर सतहत्तर में लॉन्च कर चुका है, जिसने अपने आप में मार्केट में एक बड़ा धमाका किया था। अब बारी सिग्नेचर ग्लोबल की है, जिसने अपनी इस सौ एकड़ की टाउनशिप में फर्स्ट फेज को लॉन्च कर दिया है ऑफिशियली। तीसरी खास वजह, ये टाउनशिप अपने आप में एक अलग तरह का एक्सपीरियंस आपको देगी। सभी तरह की सोशल और सिविक इंफ्रास्ट्रक्चर की फैसिलिटीज आपको इसमें मिलेंगी। और ऐसा सुनने में आ रहा है सिग्नेचर ग्लोबल के सोर्सेज के थ्रू कि एम्बियंस मॉल से बड़ा मॉल यहां पर सिग्नेचर ग्लोबल इस टाउनशिप में लेकर आ रहा है। लास्ट बट not least, इस टाउनशिप में आपको गोल्फ कोर्स भी मिलेगा, जो कि अगर बात करें spr road की तो अब तक शायद शोभा ने अपने नए प्रोजेक्ट कर्मा लेकलैंड में अनाउंस किया है। उसके अलावा आसपास के किसी भी प्रोजेक्ट में इस एरिया में आपको गोल्फ कोर्स नहीं मिलेगा। तो अब हम स्टार्ट करते हैं इस टाउनशिप और इस प्रोजेक्ट की डिटेल्स के बारे में।
मैं हूं नरेश सिंह शेखावत और आज हम बात करेंगे डेवलपर की प्रोफाइल के बारे में, प्रोजेक्ट की लोकेशन के बारे में, साइट प्लान के बारे में, प्रोजेक्ट के लेआउट के बारे में, क्या प्राइसिंग सिग्नेचर ग्लोबल इस प्रोजेक्ट में लेके आ रहा है, क्या क्या उनके ऑफर्स हैं और क्या क्या पेमेंट प्लान सिग्नेचर ग्लोबल आपको ऑफर कर रहा है, प्रोजेक्ट एमिनिटीज के बारे में, फ्यूचर पोटेंशियल और एप्रिसिएशन कि अगर आप इसमें इन्वेस्ट करते हैं तो आपके लिए कितना जूस है और क्या प्रीमियम हम आने वाले तीन से छह महीने में इस प्रोजेक्ट में देख रहे हैं। इसी के साथ साथ मैं इस एरिया में जो इसी लेवल के प्रोजेक्ट्स हैं उनके साथ भी आपको कंपैरेटिव एक एनालिसिस दूंगा कि क्या आपको उनमें इन्वेस्ट करना चाहिए या फिर सिग्नेचर ग्लोबल के इस प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करना चाहिए। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं डेवलपर प्रोफाइल की। सिग्नेचर ग्लोबल आज gurgaon शहर में realestate मार्केट में अपने आप में एक बहुत बड़ा ब्रांड हो गया है। दो हज़ार चौदह से इन्होंने इस शहर में अपनी जर्नी स्टार्ट की और लगभग सात आठ साल के इस पीरियड में चालीस से ज्यादा प्रोजेक्ट या तो ये डिलीवर कर चुके हैं या फिर इनके प्रोजेक्ट अंडर कंस्ट्रक्शन है और बहुत सारे प्रोजेक्ट इनके लाइनअप हैं लॉन्चेस के लिए। अब तो मार्केट में चारों तरफ ये रूमर है कि इस डेवलपर में वो पोटेंशियल है कि ये gurgaon का दूसरा डी एल एफ बन सकता है। हो सकता है इन चीजों के लिए टाइम लगे या हम टाइम से पहले ऐसी चीजों को स्पेकुलेट कर रहे हों, तो टाइम के साथ साथ हम देखेंगे कि सिग्नेचर ग्लोबल अपने आप को कहां एस्टेब्लिश करता है। करंट सिनेरियो को अगर देखें तो gurgaon और इसके आसपास के सराउंडिंग्स में सिग्नेचर ग्लोबल के पास लगभग पाँच सौ एकड़ प्लस का लैंड पार्सल है, जिसमें आने वाले एक से दो साल के पीरियड में हमें इनके बहुत सारे प्रोजेक्ट्स देखने को मिलेंगे। दो हज़ार तेईस में सिग्नेचर ग्लोबल ने अपने आप को एन एस ई और बी एस ई में लिस्टेड कराया और ये भी एक बड़े हैरान कर देने वाली चीज थी कि जब हर I P O धड़ाम से गिर रहा था उस टाइम पे सिग्नेचर ग्लोबल के I P O ने अपने इन्वेस्टर्स को बहुत अच्छा रिटर्न दिया। तीन सौ पिचासी रुपए के इश्यू प्राइस पे जो शेयर I P O में ऑफर किया गया, लिस्टिंग वाले दिन उसका रेट लगभग चार सौ पैंतीस रुपए के आसपास था। और अगर बात करें आज की तो सिग्नेचर का शेयर लगभग चौदह सौ रुपए के आसपास मार्केट में ट्रेड कर रहा है। इसलिए जो इन्वेस्टर्स सिग्नेचर के शेयर से मुनाफा कमा चुके हैं उनको सिग्नेचर ग्लोबल के बारे में बहुत ज्यादा बताने की जरूरत नहीं है। अब इन्होंने जो अपनी ट्रांसफॉर्मेशन की है वो भी काबिले तारीफ है।
पिछले काफी साल से, या लगभग ये कह लें कि दो हज़ार चौदह से सिग्नेचर ग्लोबल सिर्फ अफोर्डेबल हाउसिंग में काम कर रहा था, लेकिन इन्होंने अपने लास्ट प्रोजेक्ट से एंट्री की है अल्ट्रा लग्जरी सेगमेंट में, और उसमें भी इन्होंने रिकॉर्ड ब्रेकिंग सेल्स की हैं। जो द्वारका एक्सप्रेसवे पे सेक्टर सैंतीस डी में इनका प्रोजेक्ट आया था, signature global deluxe D X P, उस प्रोजेक्ट में लगभग इनकी छह सौ यूनिट थी, जो कि five time over subscribe project था, और ये छह सौ यूनिट लगभग तीन से पांच दिन के पीरियड में इन्होंने सोल्ड आउट की है। और इस प्रोजेक्ट के साथ साथ एक और रिकॉर्ड सिग्नेचर ग्लोबल के साथ जुड़ गया कि ये इनका पहला प्रोजेक्ट था जिसमें इनकी सेल्स तीन हजार करोड़ प्लस पार कर गई। अब जिन इन्वेस्टर्स ने सिग्नेचर ग्लोबल के इस प्रोजेक्ट में जूस पिया है तो उनको इंतजार था कि इनका अगला प्रोजेक्ट कब आ रहा है, तो वो प्रोजेक्ट अब आ चुका है और अब फिर से लोग लाइन लगा के सिग्नेचर ग्लोबल के प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट कर रहे हैं। तो मुझे लगता है आप लोगों को भी पीछे नहीं रहना चाहिए। अगर आप भी इंटरेस्टेड हैं इस प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करने के लिए तो स्क्रीन पर आपको मेरा नंबर दिख रहा होगा। प्रोजेक्ट की किसी भी डिटेल के लिए, प्राइसिंग के लिए, डिस्काउंट्स के लिए, ऑफर्स के लिए आप मुझे रीच आउट कर सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं प्रोजेक्ट की लोकेशन की। सिग्नेचर ग्लोबल ये प्रोजेक्ट spr road पर Sector इकहत्तर में लेके आ रहा है। इसी प्रोजेक्ट के सामने आपको डी एल एफ का अल्मेडा भी दिखेगा और इसी spr road पर Sector छिहत्तर और सतहत्तर में डी एल एफ भी अपना प्रीवाना साउथ और प्रीवाना वेस्ट लॉन्च कर चुका है। अगर बात करें मेजर हाईवे से कनेक्टिविटी की तो spr road सभी हाईवे से वेल कनेक्टेड है। एन एच एट से हम पांच से दस मिनट की ड्राइव से Sector इकहत्तर पे पहुंच जाते हैं। अगर बात करें वाटिका चौक से तो Sector इकहत्तर की वाटिका चौक से भी लगभग पांच मिनट की डिस्टेंस है। वहीं अगर बात करें दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे से तो वहां से पंद्रह से बीस मिनट में हम Sector इकहत्तर पहुंच सकते हैं। Golf course extension road, golf course road, Huda metro station, Rajiv Chowk, Vatika Chowk, सभी से spr road बिल्कुल सेंट्रली लोकेटेड है। spr road पर जो अपकमिंग डेवलपमेंट्स हैं उनकी वजह से भी ये रोड काफी चर्चा में है। अभी वाटिका चौक पर दूसरा क्लोवरलीफ फ्लाईओवर प्लान है जो कि बहुत ही जल्दी उसका काम स्टार्ट होने वाला है। उसके बाद ये कनेक्टिविटी और बेहतर होने की उम्मीद है।
इसी के साथ साथ जैसे कि हमने देखा है गोल्फ कोर्स रोड को एलिवेटेड रोड बनते हुए, आने वाले टाइम में आप देखेंगे कि spr road भी दूसरा गोल्फ कोर्स रोड होगा। इसका एलिवेटेड रोड का प्लान ऑलरेडी प्रपोज्ड है। आसपास की सराउंडिंग की बात करें तो अमेरिकन एक्सप्रेस ने अपना बिजनेस सेंटर चालू कर दिया है Sector चौहत्तर में, जिसकी वजह से हमें बहुत अच्छी डिमांड इस एरिया में जनरेट होती हुई मिलेगी। वहीं पर Sector पचहत्तर में एयर इंडिया भी अपना ट्रेनिंग सेंटर लेके आ रहा है। इन चीजों की वजह से spr road को एक बहुत अच्छा बूस्ट मिलेगा, क्योंकि जहां पर कमर्शियल एक्टिविटी जिस एरिया में ज्यादा होगी, डिमांड वहां से जनरेट होगी और डिमांड और सप्लाई के पीछे realestate मार्केट पूरी की पूरी घूमती है। Now let's come to project site plan. Signature Global के पास Sector इकहत्तर में सौ एकड़ का लैंड पार्सल है, जिसमें अभी ये जो फर्स्ट फेज में लगभग साढ़े बाईस एकड़ पर अपना प्रोजेक्ट लेके आ रहे हैं, जिसमें लगभग नब्बे परसेंट एरिया आपको ओपन मिलेगा। सिग्नेचर ग्लोबल का ये प्रोजेक्ट एक लो डेंसिटी प्रोजेक्ट है, लगभग चालीस टू पैंतालीस यूनिट्स पर एकड़ सिग्नेचर ग्लोबल इसमें आपको ऑफर कर रहा है। आज के दिन मार्केट में जो डिमांड लो डेंसिटी प्रोजेक्ट्स की है, उसने अपने आप में बिल्डर्स को सोचने पे मजबूर कर दिया है, क्योंकि पहले हम देखते थे डेवलपर्स एक एकड़ में अस्सी से सौ यूनिट लेके आते थे, वहीं पर आज मार्केट में उस प्रोजेक्ट को सबसे ज्यादा लाइमलाइट मिलती है जिसमें चालीस से पचास यूनिट पर एकड़ होती है, क्योंकि लोगों को चाहिए एक अल्ट्रा लग्जरी लाइफस्टाइल। साढ़े बाईस एकड़ में लगभग नब्बे परसेंट एरिया आपको ओपन और ग्रीन एरिया मिलेगा। साथ ही साथ इस टाउनशिप में आपको गोल्फ कोर्स भी मिलेगी। फर्स्ट फेज में सिग्नेचर ग्लोबल सात टावर्स लेके आ रहा है जी प्लस फोर्टी हाइट के कंसेप्ट पर, जिनमें लगभग छह सौ यूनिट होंगे। सात टावर्स में से दो टावर होंगे three point five B H K type के और पांच टावर्स होंगे आपके four point five B H K type. Three point five B H K में आपको थ्री टू ए कोर का कंसेप्ट मिलेगा, वहीं four point five B H K type में आपको टू टू ए कोर का कंसेप्ट आपको मिलने जा रहा है। वहीं four point five B H K type में आपको टू टू ए कोर का कंसेप्ट मिलेगा। साइज की बात करें तो जो आपका three point five B H K का साइज होगा वो लगभग सत्ताईस सौ अस्सी स्क्वायर फीट के आसपास होगा। वहीं पर आपका four point five B H K का साइज सैंतीस सौ अस्सी स्क्वायर फीट के आसपास होगा। अब बात करें अगर एमेनिटीज की, तो इस प्रोजेक्ट में आपको सिग्नेचर ग्लोबल लगभग पचास प्लस एमिनिटीज ऑफर कर रहा है। सबसे पहली चीज, आपको इस टाउनशिप में गोल्फ कोर्स देखने को मिलेगी। एक लाख स्क्वायर फीट का Clubhouse आपको इस प्रोजेक्ट में मिलेगा। Five lifts in every tower, nine hole golf course आपको इस टाउनशिप में देखने को मिलेगी। Basketball court, jogging track, tennis court, two kids swimming pool, three all weather swimming pool, badminton hall, five tier security, private lift lobby, sky garden on thirtieth floor, etcetera etcetera. क्योंकि अगर मैं सभी एमिनिटीज आपको वन बाय वन बताने लगा तो वीडियो बहुत ही लंबा हो जाएगा। स्क्रीन पर मेरा नंबर है, आप मुझे hashtag S G T type करके मेरे व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कर दें, मैं आपको ये complete list of amenities send कर दूंगा। अब बात आ जाती है प्राइसिंग की, जो कि सबसे मेजर की पॉइंट है कि क्या हमें इस प्रोजेक्ट में जाना चाहिए या इस प्रोजेक्ट से बचना चाहिए। सिग्नेचर ग्लोबल का जो ऑफिशियल बुकिंग प्राइस है वो है four point five B H K के लिए सत्रह हजार चार सौ निन्यानवे पर स्क्वायर फीट और three point five B H K के लिए सत्रह हजार नौ सौ निन्यानवे पर स्क्वायर फीट। लेकिन इसके बाद सिग्नेचर ग्लोबल ई ओ आई पर एक हजार रुपए का इनॉग्रल डिस्काउंट दे रहा है, तो उसके बाद ये प्राइस आपका हो जाता है सोलह हजार चार सौ निन्यानवे per square feet for four point five B H K and सोलह हजार नौ सौ निन्यानवे for three point five B H K. लेकिन ऑफर्स यही नहीं रुकते। Four point five B H K में आपको तीन कार पार्किंग दी जा रही है जो लगभग साढ़े बाईस लाख रुपए की वर्थ रखती है। वहीं three point five B H K में आपको दो कार पार्किंग दी जा रही है और इनका आपसे कोई चार्ज नहीं लिया जा रहा। इसके अलावा सिग्नेचर आपके लगभग दस लाख रुपए के क्लब चार्जेस भी इस प्रोजेक्ट में वेव ऑफ कर रहा है। And for much more offers reach out to me on the number given on your screen. अब हम बात कर लेते हैं कि अगर आप इसमें पैसा लगाते हैं तो क्या इस प्रोजेक्ट का फ्यूचर पोटेंशियल है, क्या एप्रिसिएशन मिलने की उम्मीद है। क्योंकि बिना रिटर्न और एप्रिसिएशन के मुझे नहीं लगता कि आप में से कोई भी इसमें पैसा लगाने को तैयार होगा। तो मैं अपने सभी क्लाइंट्स को एक चीज बार बार बोल रहा हूं कि इस प्रोजेक्ट में अगर आप पैसा लगाते हैं तो ये वेल एक्सपेक्टेड है कि लगभग सवा करोड़ रुपए की इन्वेस्टमेंट पर आपको within three to six months लगभग मिनिमम पचास लाख रुपए का रिटर्न मिले ही मिले। अब कैसे मिलेगा मैं ये आपको समझा देता हूं। अगर हम बात करें three point five B H K की यूनिट की तो लगभग साढ़े चार करोड़ रुपए स्टार्टिंग प्राइस है। सिग्नेचर ग्लोबल पहले नब्बे डेज में आपसे पच्चीस परसेंट पेमेंट ले रहा है, जो लगभग सवा करोड़ रुपए के आसपास बनेगी।
अब अगर आप सवा करोड़ रुपए की पेमेंट करके और इस प्रोजेक्ट में एक यूनिट ले लेते हैं तो सिग्नेचर ग्लोबल जो अपनी नेक्स्ट फेज लगभग तीन महीने के बाद लेके आ रहा है, उसमें वेल एक्सपेक्टेड है कि लगभग दो हजार रुपए का रेट हाइक होगा ही होगा। तो अगर दो हजार रुपए का हाइक फर्स्ट फेज में होता है तो आपका three point five B H K का साइज है लगभग सत्ताईस सौ अस्सी स्क्वायर फीट, तो आपकी जेब में पचपन लाख रुपए का प्रीमियम आता है। और अब अगर इस प्रीमियम को कैश करना चाहते हैं तो उसके लिए मैं आपके पास अवेलेबल हूं। विद इन सिक्स मंथ अगर आप प्रोजेक्ट से एग्जिट लेना चाहते हैं विद प्रीमियम, तो ये सपोर्ट मेरी तरफ से आपको रहेगी। शायद ये चीज आपको मार्केट में कोई भी ब्रोकर या डीलर ना दे, लेकिन हमारे सभी क्लाइंट्स के लिए इस प्रोजेक्ट में सेफ एग्जिट दिलाने की जिम्मेवारी हम खुद लेते हैं। और ऐसी सात फेज इस प्रोजेक्ट में आ रही हैं, जिसमें हम मान के चल रहे हैं कि लगभग हर फेज में दो से तीन हजार रुपए का प्राइस वेरिएशन आएगा। अब ये प्राइस वेरिएशन का बेनिफिट अगर आप फर्स्ट फेज में एंट्री कर लेते हैं तो आपको मिलना बिल्कुल पक्का है। साथ ही साथ इस प्रोजेक्ट में आपको डेवलपर की तरफ से फर्स्ट ट्रांसफर फ्री दिया जा रहा है, उसका कोई चार्ज डेवलपर आपसे नहीं ले रहा। तो जो भी प्रीमियम होगा वो टोटल आपकी जेब में जाएगा, उसमें से आपको किसी भी तरह का कोई भी चार्ज डेवलपर को नहीं देना है। और जिन इन्वेस्टर्स ने सिग्नेचर ग्लोबल के पिछले प्रोजेक्ट सैंतीस डी में रिटर्न का जूस पिया है, उनको मुझे नहीं लगता और ज्यादा समझाने की या बताने की जरूरत है कि इसमें वो जूस कितना मिलने वाला है। Now let's do project comparison. अगर बात करें spr road के अल्ट्रा लग्जरी प्रोजेक्ट्स की, तो अभी रिसेंटली शोभा का वहां पर प्रोजेक्ट आया है, डी एल एफ का वहां प्रोजेक्ट आया है। इसके अलावा भी और दो तीन प्रोजेक्ट्स या तो लॉन्च हो चुके हैं या अपकमिंग टाइम में लॉन्च होने वाले हैं। आज के दिन spr road पर जो अल्ट्रा लग्जरी प्रोजेक्ट्स हैं आपको अट्ठारह से बाईस हजार रुपए का रेट उनमें देखने को मिलेगा, लेकिन यहाँ पर सिग्नेचर ग्लोबल आपको लगभग साढ़े सोलह हजार रुपए का रेट ऑफर कर रहा है। तो प्राइस रेंज के हिसाब से भी इस प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट बनती है। तो ये था सिग्नेचर ग्लोबल के इस न्यूली लॉन्च प्रोजेक्ट की डिटेल्स के बारे में। आगे भी मैं कोशिश करूंगा कि आपको एक साइट टूर भी कराएं। इसके अलावा अगर आपकी कोई क्वेरी है इस प्रोजेक्ट को लेके, प्राइसिंग को लेके, तो स्क्रीन पर हमारा नंबर है, आप मुझे किसी भी टाइम कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। ज़्यादा बेटर रहेगा कि आप अपनी क्वेरी व्हाट्सएप पर हमें भेजें ताकि इमीडिएटली हम आपको रीच आउट कर सकें। इसके अलावा बहुत ही जल्दी इसमें आपका three point five B H K की यूनिट्स के लिए जो ई ओ आई लग रही थी वो क्लोज होने वाली है। तो अगर अभी भी आप वेट कर रहे हैं बुकिंग लगाने का तो ये बहुत ही सही टाइम है, देरी मत कीजिएगा, क्योंकि जिन लोगों को सैंतीस डी में अलॉटमेंट नहीं हुई या जो बुकिंग नहीं लगा पाए, आज उन लोगों को बड़ा मलाल है कि हमें उस प्रोजेक्ट में जाना चाहिए था। लेकिन देर आए दुरुस्त आए, वहां नहीं मिला तो यहां मिलेगा और उसके लिए मैं आपका इंतजार कर रहा हूं। If you need a confirmed allotment then you can call और WhatsApp me on the number given on your screen. इसके अलावा अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें ताकि जो भी हमारे लेटेस्ट वीडियोस हों उनका नोटिफिकेशन तुरंत आपके पास पहुंच जाए। इसके अलावा भी मैं गोदरेज और बी पी टी पी का एक और प्रोजेक्ट आपके लिए बहुत ही जल्दी लेके आ रहा हूं। तब तक के लिए आप सभी को नमस्कार।